Hello friends, welcome back. I am Vivek Singhal from tradingwithvivek.com और आज हम बात करने वाले हैं केमिकल सेक्टर के बारे में। केमिकल सेक्टर काफ़ी टाइम से यहाँ पर प्रॉब्लम्स में था, उसका बड़ा रीज़न था। उससे पहले कोविड से पहले अच्छा चल रहा था सब कुछ, और कोविड के दौरान क्योंकि केमिकल सेक्टर एक ऐसा सेक्टर है जहाँ पर बहुत सारा रॉ मटेरियल बाहर कंट्रीज से आता है और एक्सपोर्ट भी अच्छा खासा होता है, क्योंकि कोविड के दौरान आ, इस पूरी सप्लाई चेन में यहाँ पर डिसरप्शन हुआ, तो उसके चलते ये बिजनेस में इम्पैक्ट आया। इम्पैक्ट परमानेंट नहीं होता इस तरह का कभी भी, और इसी के चलते यहाँ पर इन्फ्लेशन भी काफ़ी ज़्यादा हुआ इस तरह के प्रोडक्ट्स में जो क्रॉस बॉर्डर से आते हों। तो आ, ऐसे में इन्फ्लेशन बढ़ने से कीमतें बढ़ जाती हैं, रॉ मटेरियल की यहाँ पर शॉर्टेज होती है और उसी के चलते यहाँ पर सेल्स में भी इम्पैक्ट आता है। लेकिन अभी वापस से सारी चीज़ें ठीक होती हुई नजर आती हैं, इन्फ्लेशन इज कूलिंग ऑफ, बाकी कोविड का भी एज सच कुछ इम्पैक्ट नहीं है। बीच-बीच में एक दो केसेस आते हैं, but that is like a normal flu now, क्योंकि वैक्सीनेशन इंडिया में सबको हो चुका है और वर्ल्ड ओवर सबको हो चुका है। तो आ, अभी हम यहाँ पर थ्री ऐसे अच्छे स्टॉक्स की बात करने वाले हैं जिनकी बैलेंस शीट सुपर्ब है, जिनका ट्रैक रिकॉर्ड सुपर्ब है, जिनका आरओसीई अच्छा है, डेट इक्विटी रेशियो कंट्रोल में है, यहाँ पर प्रमोटर्स के पास मेन हिस्सेदारी है और कंपनीज भी अच्छे साइज की हैं। तो अगर जब मैं यहाँ पर ये बात कर रहा हूँ कि ये अच्छे स्टॉक्स हैं, तो स्टॉक्स अच्छे होने की बात कर रहा हूँ, यहाँ पर बाय या सेल की रिकमेंडेशन नहीं है किसी भी तरह की। बट बिकॉज बहुत बार हमारे पास उतना टाइम नहीं होता कि हम स्टॉक मार्केट में जितने भी स्टॉक्स लिस्टेड हैं उनमें से कहाँ कहाँ चीज़ें अच्छी हो रही हैं उनको फाइंड आउट कर सकें, तो मैं ये चीज़ें फाइंड आउट करके आपकी एक तरह से स्टडी में हेल्प करता हूं। लेकिन स्टडी में हेल्प करने का मतलब कभी भी यहाँ पर बाय या सेल की रिकमेंडेशन देना नहीं होता। तो अगर प्रॉफिट होता है वो आपका है, लॉस होता है तो वो आपका है। लॉस से बचने का बड़ा सिंपल सा तरीका है, आप क्लासेस के वीडियोस देखो जो एक प्लेलिस्ट के रूप में मैंने हिंदी और इंग्लिश वर्जन दोनों डाले हुए हैं, ट्वेंटी आवर्स का जो कंटेंट है उनको पूरा देखो, समझो, सीखो और आपको ये वीडियोस और ज्यादा समझ में आएंगी जो स्टॉक से डायरेक्टली रिलेटेड होंगे। तो यहाँ पर थ्री स्टॉक्स की जब हम बात कर रहे हैं तो सबसे पहले स्टॉक की हम बात करते हैं फाइन ऑर्गेनिक्स। फाइन ऑर्गेनिक्स एक सीरियसली फाइन कंपनी है और return on capital employed is 65.4%। ये बहुत ही अमेजिंग है, इतना जल्दी से नहीं देखा जाता। Promoters holding is maximum permittable limit that is 75% and debt equity ratio is 2%। यानी कि इतना कॉन्फिडेंस मैनेजमेंट का होना और इतना हाई आरओसीई होना और उसके बाद भी 22 के एक रीजनेबल पीई पर होना, ये काबिल तारीफ है। उसके बाद हम एक बार पास्ट ट्रैक रिकॉर्ड की बात करते हैं तो कंसिस्टेंटली एवरी क्वार्टर इनका रेवेन्यू बढ़ा है, कंसिस्टेंटली एवरी क्वार्टर इनका ऑपरेटिंग प्रॉफिट बढ़ा है। यहां पर one particular year we can see 2021 में ऑपरेटिंग प्रॉफिट कम हुआ था, again the reason was Covid, inflation and all.
उसके बाद में नेट प्रॉफिट की बात करने लगे 76, 78, 95, 136, 165 one year was not good लेकिन अगले ही साल इन्होंने सीधा जंप मारा और अभी तो हाईएस्ट एवर है। तो लास्ट सिक्स इयर्स में नेट प्रॉफिट 76 करोड़ से इंक्रीज होकर 600 करोड़ हो गया है। तो ये सारी चीजें बहुत अच्छी हैं, बैलेंस शीट अच्छी है। जो इनके ऊपर पहले लोन था 19-20 इयर्स में आ, वो इन्होंने रीपे कर दिया। अभी लोएस्ट एवर यहाँ पर लोन है एंड हाईएस्ट एवर अपना रिजर्व है और कैपिटल वर्क इन प्रोग्रेस भी है, यानी कि कैपेसिटी को अभी भी एक्सपेंड कर रहे हैं लगातार। और शेयर होल्डिंग पैटर्न में देखें तो रिटेल पब्लिक के पास सिर्फ और सिर्फ 8% हिस्सेदारी है और प्रमोटर्स यहाँ पर 75% लेकर बैठे हैं। तो फाइनेंशियल सारे के सारे अच्छे हैं। और जहां तक चार्ट पैटर्न की बात करने लगे तो यहाँ पर दो चीजें इंपॉर्टेंट हैं फाइन ऑर्गेनिक्स में। नंबर वन, ये टॉप से जो लाइफ टाइम हाई बनाया था वहां से अभी भी 38.65% डाउन है। एंड सेकंड इंपॉर्टेंट पॉइंट, एक बार इस डाउन साइड को हटा देते हैं, तो अगर यहां से करंट प्राइस से लेकर जो 4500 का करंट प्राइस है, यहां से लाइफ टाइम हाई जो हमारा प्राइस 7300 था, 7332, यहां तक जाने लगे तो 63% का अपसाइड नजर आता है। साथ में यहां पर एक और स्ट्रेटजी के बेस पर ट्रेड नजर आता है जिसको वी ट्वेंटी स्ट्रेटजी कहते हैं। ये वी ट्वेंटी स्ट्रेटजी आप जो ऑनलाइन पेड कोर्स जो डाला हुआ है यहां पर फ्री में अपने चैनल पर, उस वीडियो में जाकर देख सकते हो। प्लेलिस्ट है, सर्च करना, चैनल पर जाकर सर्च करना, हिंदी और इंग्लिश दोनों वर्जन डले हुए हैं। वहां पर जाकर देखोगे तो 20% से ज्यादा की ग्रीन मूवमेंट वाले स्टॉक जो मूवमेंट होती है लगातार, आ, ये यहाँ पर 41% की मूवमेंट के साथ में वी ट्वेंटी स्ट्रेटजी बन रही है और अभी बाइंग लेवल के बिल्कुल पास ही है। तो अगर हम वी ट्वेंटी स्ट्रेटजी के बेस पर भी बाय करने लगे तो भी यहाँ पर 36% का उछाल है करंट प्राइस से लेकर, और अगर लाइफ टाइम हाई तक जाने लगे जो यहाँ पर जाना ही चाहिए तो यहाँ से 62% का अपसाइड है। So this was the one company. Second company की हम यहाँ पर बात करते हैं and that is Clean Science. Clean Science ये एक अच्छी कंपनी है। Again return on capital employed is 44.5%, debt equity ratio is zero and promoters holding is 78.5%। तो ये क्योंकि हाल फिलहाल में ही कंपनी लिस्ट हुई थी तो जो प्रमोटर्स हैं उन्होंने अपनी सारी हिस्सेदारी जितनी आ, बेचनी चाहिए थी उतनी नहीं बेची, और लेकिन अभी फिलहाल इन्होंने अपनी हिस्सेदारी को 78.5% से कम लाने के लिए जो 75% मैक्सिमम होनी चाहिए तो 3.5% इन्होंने अभी सेल कर दी है। वो सेल कैसे पता चलती है, नीचे हम आएंगे और यहां पर अनाउंसमेंट में देखेंगे तो डिस्क्लोजर अंडर रेगुलेशन 29 यहां पर साफ-साफ लिखा है कि प्रमोटर्स ने यहां पर 3 प्रमोटर्स ने अपना माल बेचा है। आशा अशोक का सिकची जी ने बेचा है यहाँ पर अपना 0.927% और यहाँ दूसरा हम एक बार नोटिफिकेशन ओपन करते हैं, यहाँ हमें पता चलता है 0.827% हिस्सेदारी बेची है नीलिमा बूब जी ने। और थर्ड हम रेगुलेशन, थर्ड नोटिफिकेशन यहाँ पर ओपन करते हैं। यहाँ पर अशोक जी ने अपनी हिस्सेदारी बेची है, आशा अशोक जी ने बेची है, आशा अशोक बूब जी ने बेची है। ये दोनों अलग अलग हैं और 1.75%, 1.756% हिस्सेदारी बेची है। तो कुल मिलाकर यहाँ पर 3.5% के आसपास, 3.51 एग्जैक्टली इन्होंने बेची है to bring it down to 74.99%। और zero debt company 44% and top से कितनी डाउन है आप एक बार यहां देख लेते हैं। ये टॉप से आ, अच्छी खासी डाउन है और करंट प्राइस को अगर देखने लगे then this is 47.85% down, 50% down है। जो हिस्सेदारी इन्होंने बेची है आ, ये हमारा 29 मई को दिन था और अगर आप देखो 29 मई को सेम प्राइस पर यहीं पर किसी ने सारा माल परचेज कर लिया। और ये कौन सा लेवल है? ये वही लेवल है जिस लेवल पर इससे पहले आ, स्टॉक ने दो बार सपोर्ट ली है, सपोर्ट वन एंड सपोर्ट टू, और अभी भी सेम ही लेवल पर यहां पर माल खरीद लिया गया। साथ में यहां पर एक कप विद हैंडल पैटर्न भी बनता है अच्छा खासा, और आ, इसके चलते भी ब्रेकआउट भी आया। उसके बाद में हिस्सेदारी को सेल करने के लिए स्टॉक प्राइस शायद नीचे आया और यहां से ऊपर जाता हुआ नजर आता है कहां तक, अगेन सेम लेवल जो लाइफ टाइम हाई है। क्यों? क्योंकि परफॉर्मेंस लाइफ टाइम हाई है, रिकॉर्ड सारे अच्छे हैं, 91% का यहां पर अपसाइड नजर आता है। प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट देखें, 241 करोड़ से 393, 419, 512, 685, 936 और इसी तरीके से यहाँ पर एनुअल गेन्स हैं। और जो बैलेंस शीट है इनको लोन लेने की हैबिट ही नहीं है। और यहाँ पर फिक्स्ड एसेट्स फिलहाल में अच्छी खासी इंक्रीज हुई है 296 से बढ़कर 460 और अभी भी कैपिटल वर्क इन प्रोग्रेस है। लगातार सारी चीजें सुपर्ब हैं। और यहाँ पर शेयर होल्डिंग पैटर्न की अगर हम बात करने लगे देन रिटेलर्स के पास यहाँ पर 12.74 में से हम 3.92% हिस्सेदारी लेस कर देंगे तो ऑलमोस्ट 9% हिस्सेदारी है 8.8% के आसपास। Then this is a good company according to all this working. और uh, हम थर्ड कंपनी की यहाँ पर बात कर रहे हैं, uh, रोसारी बायोटेक। रोसारी बायोटेक भी अभी फिलहाल कुछ टाइम पहले ही लिस्ट हुई थी और uh, इसके भी अगर हम फाइनेंशियल्स देखें then this is also having a great financial. 18.4% की यहाँ पर आरओसीई है, डेट इक्विटी रेशियो ना के बराबर है 8% और प्रमोटर्स के पास 68.4% हिस्सेदारी है। पुराने ट्रैक रिकॉर्ड की बात करने लगे तो लगातार कंसिस्टेंटली ग्रोथ कंपनी है, ऑपरेटिंग प्रॉफिट लगातार बढ़ा है, नेट प्रॉफिट यहाँ पर लगातार इंक्रीज हुआ है। बैलेंस शीट की बात करें तो नाइन हंड्रेड करोड़ रुपीस की अपनी वर्थ है और 74 करोड़ रुपीस का सिर्फ यहाँ पर बोरोइंग है। और सीडब्ल्यूआईपी अब इन्होंने स्टार्ट कर दी है और जहां तक शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात करें तो पब्लिक के पास इसमें भी सिर्फ 9% हिस्सेदारी है। साथ में यहां पर चार्ट पैटर्न में एक चीज आप साफ-साफ देख सकते हो कि लाइफ टाइम हाई से कितने परसेंट डाउन है। सबसे पहले एक बार हम ये देखते हैं, लाइफ टाइम हाई से this stock is down by 52%, यानी कि करंट प्राइस से लेकर लाइफ टाइम हाई तक अगर ये स्टॉक जाता है देन 112% का यहां पर उछाल नजर आता है। एंड अभी जो स्टॉक प्राइस है this is in the same range जिस रेंज में यहां पर लिस्टिंग हुई थी, यानी कि ऊपर गया, ऊपर से सीधा सीधा नीचे आया। और नीचे आना कब से शुरू हुआ? जब से आ, पूरे स्टॉक मार्केट में अभी फिलहाल अक्टूबर 2021 में गिरावट आनी शुरू हुई थी तब से ही। इस चीज को चेक करने के लिए <clears throat> आप एक बार निफ्टी का चार्ट भी देख सकते हैं कि निफ्टी में कब से गिरावट आनी शुरू हुई थी। ये अक्टूबर 21 का ही लेवल है जब से गिरावट आनी शुरू हुई थी। सेम ही यहाँ पर रोसारी बायोटेक में नजर आती है। तो ये सारी, ये बड़ा सिंपल सा तरीका है एक्चुअल में काम करने का। और करंट लेवल पर यहाँ पर एक अपमूव भी नजर आता है, एक कप विद हैंडल पैटर्न भी नजर आता है एंड ह्यूज वॉल्यूम के साथ बाइंग के साथ ये चीजें यहाँ पर नजर आती है। और ये complex cup with handle pattern है and it has given a breakout as well. अब ये सारी चीजें मेरे हिसाब से यहाँ पर सुपर्ब हैं। आपने अपने हिसाब से ट्रेड करना है, मेरे हिसाब से तो यहाँ पर सीख लेना है। मैं आपका साथ देने के लिए, क्योंकि मैं अपने लिए तो वर्किंग करता ही हूँ, मुझे क्या करना होता है, मुझे एक वीडियो के रूप में आपके सामने इसको लेकर आना होता है, क्योंकि आप काफी बिजी हो, मेरे बिजीनेस को छोड़ देते हैं। हाँ, आप काफी बिजी हो, यहाँ पर कई बार नेटफ्लिक्स देखने के लिए भी टाइम निकालना पड़ता है, तो स्टॉक मार्केट नहीं हो पाती, आ, कुछ और भी फ्राइडे इवनिंग पार्टी भी चलती है, सैटरडे इवनिंग पार्टी भी चलती है। कोई बात नहीं, आप बिजी रहो, मैं काम करता रहूंगा, लेकिन आप सिर्फ एक काम साथ में कर लेना, दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलना, क्योंकि जैसे आपके पास तक वीडियो आ रही है और आप का जो वर्किंग टाइम है वो कम हो जाता है। डिसीजन आपका ही है लेकिन वर्किंग टाइम कम हो जाता है। ऐसे दोस्तों का भी वर्किंग टाइम कम कराओ, सब्सक्राइब करो, सब्सक्राइब कराओ। कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ, तब तक जय हिंद।